बच्चों अभी तक कविता के जरी हमने नीम के पेड़ के महत्व को जाना और समझा इसके अलावा भी नीम के पेड़ के बहुत सारे उपयोगे इस वीडियो के जरी अब उपयोग कोन से हम एच जानेंगे भारत के लगबग हर हिस्से में नीम का पौधा आसानी से उपलब द जाता है आयुर्वेट्ची किस्सा पद्धदी में नीम की पत्तियों चाल और बीच से होने वाले तमाम तरह के फायदों का जिक्र मिलता है विशेशोग्दुन की माने तो नीम की पत्तियां और फलियां स्वाद में भले ही कड़वी होती हैं लेकिन इनका सेवन करने वाले सर अपच्चन और मुत्रपत के संक्रमन जैसी कई विमारियों से सुरक्षा मिल सकती है आयुर्वेद में नीम के पेड़ की छाल फून और फल का भी औशदीय रूप से उपयोग और लाब बताया गया है आयुर्वेद विशेशगों की मुताबिक नीम की पत्तियां का सेव विकार नक्सीर आंतों की कीड़े पेट की खराबी भूक न लगना त्वचा के अलसर रुदय और रप्तवाईकाओं के रोगों जैसे रुदय रोग बुखार मदुमेह मसूरों की बिमारी मसूरे की सूजन और जिगर के रोग भी ठीक हो सकते हैं नीम के पत्तों में विटामिन सी पाई जाती हैं नीम के पत्तों को पिषकर शरीर पर लगाने से त्वचा से संबंदित रोग ठीक होते हैं अगर रोजाना सुबह खाली पे नीम की पत्तियां खाने से शरीर में रोक प्रतिकारक शमता तो बढ़ती ही है साथ ही शरीरिक पिकार भी दूर होते हैं नीम जिसे चमतकारी जड़ी बुटी की रूप में भी जाना जाता है इसका हर इस्सा आउशदी उपचार में काम आता है नीम रख्तों को साप करता है और शरीर से किसी भी जहरीवी तत्व को बाहर निकलने में मदद करता है और नीम का सेवन करने वाले वेक्तिकों की नी लि पत्ते को जूस लाबदायक है जलन पर भी नीमके पत्ते का रस लगाते हैं कान में दर्ध होता है उस में भी नीमके पत्तों का उपवर्ट किया जाता है इसलिए बच्चे मैं आपसे आँखर में ही कहूंगी कि नीम एक है लेकिन उसके फायदे अनेक है